खबर है कि Rahul Gandhi पुनः छुट्टी पे चले गए। पिछली बार जब संसद का सत्र चल रहा था तब वो छप्पन दिनों के लिए वेकेशन पे, छुट्टी पे गए थे। इस बार बिहार के चुनाव के दौरान वो छुट्टी पे चले गए। देखिए, बहुत काम किया है उन्होंने, वैसे छुट्टी पे जाना बनता है। दो रैलियां की हैं, किसानों के बारे में इतनी चिंता की है, तो छुट्टी पे जा सकते हैं। इस पे तो उनका व्यक्तिगत विषय है, इस पे हमारा कुछ कहना नहीं है। मगर जिस प्रकार से ऑफिशियल स्टेटमेंट जो Congress का आता है उसमें कंफ्यूजन है, उसमें एक डिवाइड है, उससे हम चिंतित हैं। अब देखिए, पहले तो Congress कहती है ये उनके व्यक्तिगत छुट्टी पे जा रहे हैं और उसके बारे में कुछ डिस्क्लोज नहीं करती है। फिर थोड़े देर बाद एक अमेंडमेंट आता है और उसमें कहा जाता है कि नहीं, व्यक्तिगत छुट्टी पे नहीं जा रहे हैं, वो एस्पेन जा रहे हैं एक इंटरनेशनल सेमिनार में बोलने के लिए। अब ये अलग बात है कि expert without knowledge international seminar में क्या बोलेंगे, क्योंकि देश में तो मैंने कभी उनको किसी सेमिनार पे बोलते हुए नहीं सुना, मगर ये उनका व्यक्तिगत विषय है। ये जो छुट्टी में जाने का प्रकरण हुआ है बिहार के चुनाव के दौरान, ये जो कंफ्यूजन है Congress में, ये जो उनका स्थान बिहार में दिखाया गया लालू और नीतीश जी द्वारा, एक सस्पिशन होता है, एक संदेह आता है मन में। वो सस्पिशन यह है कि कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि नीतीश जी और लालू जी के कहने पर उन्हें जबरन भेजा गया है। Mister Rahul Gandhi has been sent on a forced vacation because Mister Lalu Prasad Yadav and Mister Nitish ji were not comfortable with the presence of Mister Rahul Gandhi, not only in Bihar, anywhere in India, because that would have cost them quite hard.
मुझे कहना है कि उनको भारत, उनको Rahul Gandhi की चिंता इतना नहीं करनी चाहिए, देश का भविष्य के बारे में सोचना चाहिए और जितने वादे उन्होंने देश की जनता से किए, अगर उनके बारे में सोचते तो देश के भला अवश्य होता।
अभी जी वही वही सवाल Hindi में पूछना चाहूंगा, वो एक प्राइवेट विजिट पे है, ऑफिशियल विजिट पे? अगर ऑफिशियल विजिट पे तो अगर कुछ डिटेल्स कॉन्फ्रेंस की आप बता।
नहीं नहीं, अगर आपको बता दिया है कि वो एक कॉन्फ्रेंस के लिए एस्पेन गए हुए हैं, इसमें डिटेल्स देने के क्या आपको बता दिया एक कॉन्फ्रेंस के लिए एक कॉन्फ्रेंस के लिए वो गए हुए हैं अमेरिका, और इसका Randeep surjewala जी ने कल बयान आप लोग को रिलीज प्रेस रिलीज कर दिया था, इसमें और इसमें बताने की क्या जरूरत है?
डिटेल्स मिल जाती तो उसको करवा लेते, उनकी प्रतिभा और निकल के आ जाती।
तो detail no, if you want to give if you want to when we give you want to give you any details about thing, we will let you know.